हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। बच्चों, शुरू करते हैं आज का अध्याय Mogli Gao Me। यह एक विदेशी कथा है। यदि आपको किसी ऐसे क्षेत्र में रहना पड़ जाए जहाँ सुविधाओं का अभाव हो तो क्या आप वहाँ रह पाएंगे? जरा सोचिएगा। आज का पाठ परिचय है। प्रस्तुत पाठ में बताया गया है कि मोगली को जंगल छोड़कर गांव में रहना पड़ा। मनुष्य के बीच रहने पर मोगली को जिन अनुभवों से गुजरना पड़ा वे उसके लिए बिल्कुल नए और आश्चर्यजनक थे। तो बच्चों, मोगली का नाम तो आपने सुना ही होगा। मोगली एक बच्चा जो जिसका जीवन बचपन से ही जंगल में बीता, लेकिन उसे किसी कारणवश गांव में रहना पड़ा। तो जानते हैं गांव में रहकर मोगली ने क्या किया। मोगली को अपनी ताकत का जरा भी अंदाज नहीं था। जब वह जंगल में रहता था तो भालू, शेर, चीते और भेड़ियों के मुकाबले वह कमजोर था और यह बात उसे अच्छे से मालूम भी थी। यहाँ गांव में लोग कहते थे कि मोगली में सांड जितनी ताकत है। बेचारे मोगली को इस बात का कोई अंदाजा नहीं था कि जात पात क्या होती है। वह नहीं जानता था कि एक जाति का आदमी दूसरी जाति के आदमी से अलग कैसे हो सकता है, क्योंकि मोगली का सारा जीवन तो जंगल में ही बीता और जंगल में जानवरों के बीच कोई जाति नहीं होती। एक दिन कुम्हार का गधा गड्ढे में गिर पड़ा तो मोगली ने पूंछ पकड़कर उसे बाहर खींच निकाला। गधे पर लदे बर्तन भी गिर गए थे। मोगली ने बर्तन वापस जमाने में कुम्हार की मदद की ताकि कुम्हार अपने बर्तन कान्हीवाड़ा के बाजार में बेचने जा सके। लोगों के लिए यह ताज्जुब की बात थी कि मोगली कुम्हार की मदद करे और गधे जैसे जानवर को हाथ लगाए। मोटे पंडित ने मोगली को इस बात के लिए बहुत फटकारा, क्योंकि गांव में सबसे ज्यादा जात पात को माना जाता है और मोगली ने एक कुम्हार की मदद की जिसकी वजह से पंडित ने उसको डांटा। जब मोगली को लगा कि पंडित कुछ ज्यादा ही डांट रहा है तो उसने पंडित को धमकाया, ज्यादा कुछ कहोगे तो तुम्हें भी गधे पर बैठा दूंगा। यह सुनकर पंडित को बहुत गुस्सा आया। उसने तुरंत जाकर मसुआ के पति से मोगली की शिकायत कर दी। जंगल से भागे मोगली को इसी परिवार ने अपने साथ रखा हुआ था। मोगली को हुक्म सुना दिया गया कि कल से तुम भैंसे चराने जाओगे। तो मोगली एक मसुआ के परिवार में रहता था।
यह सुनकर सबसे ज़्यादा खुशी पंडित या किसी और को नहीं, बल्कि खुद मोगली को हो गई। अब इस ज़िम्मेदारी की वजह से मोगली पूरे गाँव का सेवक बन गया था। सेवक यानी सबकी सेवा करता था। इस नाते उसी रात मोगली चौपाल पर पहुँच गया। चौपाल बच्चों एक ऐसी जगह होती है जहाँ बहुत सारे लोग इकट्ठे होकर बातचीत करते हैं। गाँव में गूलर का एक बड़ा पेड़ था, जिसके नीचे एक चबूतरा बना हुआ था। इसी चबूतरे पर रोज़ाना रात को गाँव के पुरुष इकट्ठे होते थे। इन लोगों में गाँव का मुखिया, कोटवार यानी चौकीदार, नाई और बलदेव शिकारी भी होते थे। रोज रात को चौपाल में बैठकर ये लोग गपशप करते थे। नाई को पूरे गाँव के हर घर की पूरी खबर रहती थी। बलदेव शिकारी के पास पुराने जमाने की एक बंदूक थी और वह अपने शिकार की बड़ी शेखी भगाड़ता था। यानी कि जो बलदेव एक शिकारी था, उसके पास एक बंदूक होती थी और वो बहुत बड़ी बड़ी बातें लोगों के आगे किया करता था। नीचे चबूतरे पर इंसानों की चौपाल बैठती थी और ऊपर पेड़ पर बंदरों की महफिल जमती थी। चबूतरे में एक छेड़ था, जिसमें एक कोबरा रहता था। कोबरा यानी सांप। गाँव के लोग रोज एक कटोरे में उसके लिए दूध रख देते थे, क्योंकि गाँव में कोबरा को नाग देवता माना जाता है। लोग उससे डरते थे और उसकी पूजा करते थे। चबूतरे पर गाँव के बड़े बुज़ुर्ग देर रात तक बैठे बातें करते रहते। वे एक दूसरे को कभी भगवान की, कभी इंसान की तो कभी भूतों की कहानियाँ सुनाया करते थे। इनमें जानदार कहानियाँ बलदेव के शिकार की होती थी, क्योंकि वो तो शिकारी था। वह जंगली जानवरों की ऐसी ऐसी कहानियाँ सुनाता था कि ताज्जुब के मारे वहाँ बैठे बच्चों की आँखें बाहर को निकल आती थी। कहानियाँ चलती रहती और बच्चे आँखें फाड़े कहानियाँ सुनते रहते। ज़्यादातर कहानियाँ जानवरों के बारे में होती थी, क्योंकि जंगल उनके गाँव में एकदम लगा हुआ था। हिरन और जंगली सुअर उनकी फ़सलें चट कर जाते थे। कभी-कभी गाँव के दरवाजे के पास से ही शेर किसी इंसान को उठा ले जाता था, तो वो गाँव जंगल के पास ही था। मोगली को जंगल के बारे में काफ़ी कुछ मालूम था, क्योंकि उसने इतने बरस जंगल में जानवरों के साथ बिताए थे। यहाँ चबूतरे पर जंगल और जानवरों के बारे में गाँव वालों की बातें सुनकर उसे इतने ज़ोर से हँसी आती थी कि वह घुटनों में मुँह छुपा कर हंसता।
अपनी बंदूक गोद में रखे बलदेव एक के बाद दूसरा और ती, तीसरा किस्सा सुनाता जाता और घुटनों में मुँह छिपाए मोगली अपनी हँसी पर काबू पाने की कोशिश करता रहता, क्योंकि मोगली ने तो बचपन से ही अपना जीवन जंगल में ही बिताया है। उससे ज़्यादा बेहतर जंगल को कौन जान सकता है। इसलिए जब लोग आपस में बात करते थे तो उसे हँसी आ जाती थी। इसका कारण यह था कि कहानियों के जो कारनामे गाँव वालों को भयानक जान पड़ते थे, मोगली ऐसे कारनामे पलक झपकते ही कर दिया करता था। जितनी देर वे किस्से चलते, मोगली अपने पिछले जीवन में गोता लगाता रहता था। मोगली अपने अतीत को भूलना चाहता था, परंतु ये किस्से उसे फिर वही सब याद दिलाते थे। गनीमत यही थी कि मोगली वहाँ अधिक देर तक बैठ नहीं पाता था। भरपूर नींद लेने के लिए उसे समय से सोना होता था ताकि अगली सुबह फिर जानवरों को चराने के लिए जंगल में ले जा सके। इतने दिन वह हँसी खुशी से बिताना चाहता था। तो ऐसा था मोगली का व्यवहार और ऐसे रहता था मोगली गाँव में। यह कहानी बताई है रुडयार्ड किपलिंग ने। तो बच्चों, हम सब जानते हैं छोटे से बच्चे मोगली के बारे में। मोगली के ऊपर बहुत सी फ़िल्में भी बनी हैं, आप उन्हें भी ज़रूर देखिएगा और आनंद लीजिएगा। आशा करती हूँ कि आपको यह अध्याय समझ आ गया होगा। इसका अभ्यास आप स्वयं कीजिएगा।